हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Easy Sewing Tutorials में आपका स्वागत है। आज के प्रोजेक्ट के लिए मैंने लिया है 2.5 मीटर कॉटन फैब्रिक। सबसे पहले फैब्रिक में से बॉडीज़ की लेंथ अलग करेंगे। उसके लिए फैब्रिक को एक बार चौड़ाई में फोल्ड करेंगे इस तरह। ऊपर की साइड से फैब्रिक को बराबर कर लेंगे। अब बॉडीज़ की लेंथ मार्क करेंगे जो मेरे मेजरमेंट में है 15.5 इंच, और यहाँ मैं एक इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ दबाव के लिए। अब मुझे बॉडीज़ के लिए दो लेंथ चाहिए, एक फ्रंट के लिए और एक बैक के लिए। तो यहाँ मैं इसे एक बार और फोल्ड कर लूँगी। लेंथ चेक करके इसे काट लेंगे। तो ये फैब्रिक है बॉडीज़ के लिए और ये स्कर्ट के लिए। बॉडीज़ की कटिंग के लिए मैंने फैब्रिक को एक बार चौड़ाई में और एक बार लंबाई में फ़ोल्ड किया है। यहाँ मेरे पास फैब्रिक की चार लेयर्स हैं। आप मेजरमेंट मार्क करेंगे। शोल्डर के लिए लेंगे शोल्डर विड्थ का आधा। मेरे मेजरमेंट में शोल्डर विड्थ है 14 इंच, तो उसका हाफ होगा सेवन। यहाँ मैं आधा इंच ऐड कर रही हूँ क्योंकि बैक का गला छोटा है। नेक विड्थ है थ्री इंच। यहाँ से आधा इंच नीचे की तरफ निशान लगाएंगे शोल्डर स्लोप के लिए और इसे नेक विड्थ पॉइंट से जोड़ देंगे। अब यहाँ से आर्म होल का निशान लगाएंगे जो मेरे मेजरमेंट में है सेवन इंच। यहाँ से एक इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे फ्रंट आर्म होल कर्व बनाने के लिए और इसे शोल्डर स्लोप पॉइंट से जोड़ देंगे। अब शोल्डर से 10.75 इंच पर निशान लगाएंगे, शोल्डर से बस्ट तक का मेजरमेंट और 16 इंच पर बॉडीज़ की लेंथ का मेजरमेंट। अब मैं राउंड मेजरमेंट्स मार्क करूंगी। चेस्ट के लिए मैं ऐड कर रही हूँ दो इंच की लूजिंग। मेरे मेजरमेंट में चेस्ट राउंड है 35 इंच। 35 प्लस टू होगा 37 और इसे फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा 9.25 इंच। बस्ट के लिए मैं थ्री इंच की लूजिंग ऐड कर रही हूँ। मेरे मेजरमेंट में बस्ट राउंड है 37 इंच। 37 प्लस थ्री होगा 40 और इसे फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा 10 इंच। वेस्ट के लिए भी मैं थ्री इंच की ही लूजिंग ऐड कर रही हूँ। मेरे मेजरमेंट में वेस्ट राउंड है 31 इंच। 31 प्लस थ्री होगा 34 और इसे फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा 8.5 इंच। अब इन पॉइंट्स को जोड़ देंगे।
यहाँ पर एक इंच का मार्जिन ऐड करेंगे और अब मैं फ्रंट और back arm hole curve draw कर लूँगी। और इसी के साथ बॉडीज़ की मार्किंग कंप्लीट है, अब इसकी कटिंग कर लेंगे। तो मैंने यहाँ बॉडीज़ की कटिंग कर ली है, अब फ्रंट साइड लेंगे और फ्रंट आर्म होल कर्व की कटिंग भी कर लेंगे। अब मैं बॉटम पार्ट की कटिंग करूँगी। बॉटम के लिए मैं बॉक्स प्लीट स्कर्ट बना रही हूँ और इसके लिए मैंने फैब्रिक को एक बार चौड़ाई में और एक बार लंबाई में फ़ोल्ड कर लिया है। तो यहाँ मेरे पास दो लेंस हैं, एक फ्रंट के लिए और एक बैक के लिए। और यहाँ फैब्रिक की चार लेयर्स हैं। बॉक्स प्लीट स्कर्ट के लिए मैं फैब्रिक की पूरी विड्थ ले रही हूँ और मुझे इसमें से स्कर्ट की लेंथ अलग करनी है, जो मेरे मेजरमेंट में है twenty six point five inch और मैं डेढ़ इंच का मार्जिन ऐड करूँगी तो यहाँ मैं ट्वेंटी एट इंच पर निशान लगा रही हूँ। तो मैंने यहाँ लेंथ अलग कर ली है, इसी के साथ Dress की कटिंग कंप्लीट है, अब इसकी स्टिचिंग करेंगे। सबसे पहले मैं फ्रंट साइड पर बॉक्स प्लीट्स बनाऊंगी। ये स्कर्ट की लेंथ है और ये फैब्रिक की पूरी विड्थ है 44.5 इंच। दोनों तरफ एक इंच का मार्जिन लेना है तो 44.5 इंच में से दो इंच कम कर देंगे। तो प्लीट्स बनाने के लिए हमारे पास फैब्रिक विड्थ होगी 42.5 इंच। प्लीट्स हम वेस्ट के मेजरमेंट के हिसाब से बनाते हैं। मेरे मेजरमेंट में वेस्ट राउंड है 31 इंच और मैंने बॉडीज़ में तीन इंच की लूजिंग ऐड करी थी। सेम लूजिंग मैं स्कर्ट के लिए ऐड करूँगी। 31 प्लस थ्री होगा 34। 34 राउंड मेजरमेंट है, यानी फ्रंट के लिए 17 इंच, बैक के लिए 17 इंच। फैब्रिक की विड्थ है 42.5 इंच। इसे वेस्ट के तैयार नाप से यानी कि 17 इंच से डिवाइड कर देंगे तो आएगा 2.5 इंच, जो होगी प्लीट की विड्थ। ये सेम मेथड आप यूज़ कर सकते हैं प्लीट की विड्थ निकालने के लिए। अब यहाँ सेंटर का निशान लगाएंगे और अब सेंटर के निशान से प्लीट्स मार्क कर लेंगे 2.5 इंच पर। अब मैं बॉक्स प्लीट्स बनाऊंगी। पहले पॉइंट को सेंटर वाले पॉइंट से जोड़ेंगे इस तरह और इसे पिन अप कर लेंगे। अब दूसरे पॉइंट को सेंटर की उल्टी डायरेक्शन में जोड़ेंगे इस तरह और पिन अप कर लेंगे। तो हमारी पहली बॉक्स प्लीट रेडी है। अब फिर से इस पॉइंट को सेंटर की डायरेक्शन में जोड़ेंगे।
और इस पॉइंट को सेंटर की ऑपोजिट डायरेक्शन में जोड़ेंगे। इसी तरह मैं बाकी की प्लीट्स भी रेडी कर लूँगी। अब इसी तरह दूसरी साइड पर भी बॉक्स प्लीट्स बना लेंगे। तो यहाँ मैंने ऊपर और नीचे दोनों तरफ बॉक्स प्लीट्स बनाकर पिनअप कर लिया है और प्लीट्स को अच्छे से प्रेस करके इनकी क्रीज सेट कर दी है। अब ऊपर वाली साइड यानी वेस्ट वाली साइड पर प्लीट्स के ऊपर सिलाई लगा लेंगे उन्हें पक्का करने के लिए और नीचे की तरफ घेरे को फोल्ड करके फिनिशिंग कर लेंगे। तो यहाँ मैंने प्लीट्स पर सिलाई लगा ली है। ये है फ्रंट साइड और ये है बैक साइड। अब घेरे की फिनिशिंग के लिए जो हमने दबाव के लिए कपड़ा रखा था उसे दो बार फोल्ड करेंगे और अंदर वाले किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ मैंने घेरे की फिनिशिंग कर ली है। इसी तरह मैं बैक साइड को भी रेडी कर लूँगी। अब बॉडीज़ की फिनिशिंग करेंगे। नेक विड्थ है थ्री इंच, नेक डेप्थ है सेवन इंच।
अब नेक से बॉडीज़ की लेंथ तक मेजर करेंगे। एक इंच मैं ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा रख रही हूँ दबाव के लिए, तो ये है इलेवन इंच। मैंने सेम फैब्रिक में से एक इंच चौड़ी पट्टी काटी है, इसकी लंबाई है ट्वेल्व इंच और इसकी बैक साइड पर मैंने पेस्टिंग बुकरम को अच्छे से प्रेस करके लगा लिया है और दोनों तरफ आधा इंच का सीम अलाउंस रखा है जिसे फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। इसे बॉडीज़ के सेंटर में जोड़ेंगे इस तरह और इस पर ये बटन्स लगाएंगे। फ्रंट के लिए मैंने राउंड शेप नेकलाइन काटी है और बॉडीज़ पर और इस पट्टी पर सेंटर का निशान लगा लिया है। अब दोनों सेंटर के निशान को जोड़ेंगे और सेंटर में कच्ची सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ मैंने सेंटर की सिलाई लगा ली है। अब दोनों तरफ साइड पर सिलाई लगाएंगे प्लैकेट को पक्का करने के लिए। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है। अब आप चाहें तो बीच वाली सिलाई को खोल सकते हैं। अब मैं फ्रंट नेक लाइन की फिनिशिंग करूँगी। तो फ्रंट नेक लाइन रेडी है। बैक साइड से इस पर तुरपाई कर लेंगे और सेंटर में बटन्स लगा लेंगे। अब फ्रंट और बैक को जोड़ेंगे और दोनों तरफ शोल्डर स्लोप पर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसे इंटरलॉक कर लेंगे। अब मैं बॉडीज़ और बॉटम को जोड़ूंगी। उसके लिए बॉडीज़ को बॉटम पर रखेंगे, दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ और वेस्ट पर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसे इंटरलॉक कर लेंगे। तो मैंने बॉडीज़ और वेस्ट को जोड़ लिया है और ये इस तरह दिखेगा। इसी तरह बैक के बॉडीज़ और बॉटम को भी जोड़ लेंगे। अब मैं साइड फिटिंग की सिलाई लगाऊंगी।
तो मैंने साइड फिटिंग की सिलाई लगा ली है, इसी तरह मैं दूसरी तरफ भी साइड फिटिंग की सिलाई लगा लूँगी और इसी के साथ मेरी Box Pleat Dress रेडी है। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक यू मेरा वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छे वीडियोस देखने के लिए। मैं फिर मिलती हूँ आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।